झांसी में महारानी लक्ष्मीबाई मेडीकल कॉलेज की नर्सेज अपनी मांगों को लेकर एकजुट हो गई हैं और सरकार से गुजारिश कर रही हैं कि समान वेतन समान कार्य को देखते हुए उन्हें भत्ता दिया जाए, शासन स्तर पर उनकी नौकरी पक्की हो। नर्सेज ने यह भी कहा कि यदि सरकार ने उनकी मांगें नहीं मानी तो वो बड़े स्तर पर विरोध प्रदर्शन करेंगी।
झांसी में मेडिकल कॉलेज में सभी नर्सों ने मिलकर अपनी कई मांगों को लेकर विरोध प्रदर्शन किया। राजकीय नर्सेज संघ उत्तर प्रदेश की अध्यक्ष रानी वर्मा ने कहा कि नर्सेज की नियुक्ति की जाए। अन्य अस्पतालों में जिस तरह से भत्ते दिए जा रहे हैं, उसी तरह उन्हें भी भत्ते दिए जाएँ। कहा कि छठे वेतन आयोग में ये भी तय हो गया था कि उन्हें भत्ते दिए जाएँ। सरकार की दो तरह की नीति है जो गलत है। अन्य अस्पतालों की भांति बराबर वह भी काम कर रहे हैं। सेम डिग्री है, सेम डिप्लोमा है, सेम वर्क है। कोर्ट ने भी कहा है कि समान कार्य के लिए समान वेतन दिया जाए। आउटसोर्सिंग की जगह सरकार नर्सेस की शासन स्तर पर भर्ती करे। नर्सेस संघ ने कहा कि यदि उनकी मांगे नहीं मानी गईं तो जल्द ही वो एक बड़ा आंदोलन करेंगी। इस मामले में सीएमएस हरीश चंद्र आर्य ने बताया कि नर्सेस की जो मांगे हैं वो प्रदेश स्तर की हैं, इसी को लेकर वो अपना विरोध प्रदर्शन कर रही हैं।
हमारी मांग है नर्सेस की नियुक्ति की जाए, नर्सेस की नियुक्ति की जाए। केजीएमयू, राम मनोहर लोहिया और सैफई में जो भत्ते दिए जा रहे हैं, हम सबको भी भत्ते दिए जाएँ। हर महीने हमारी नर्सेस का पंद्रह से बारह हज़ार का लॉस हो रहा है। छठे वेतन आयोग में ये तय हो गया था कि हमको भत्ते दिए जाएँ, पर हमें भत्ते नहीं दिए जा रहे हैं। ये सरकार की दो तरह की नीति है। अगर केजीएमयू और सैफई में और राम मनोहर लोहिया में नर्सेस काम कर रही है घन आपातकालीन स्थिति में और वैसे मरीजों के साथ, तो हम सभी भी काम कर रहे हैं। सेम डिग्री है, सेम डिप्लोमा है, सेम वर्क है। सुप्रीम कोर्ट ने भी ये तय कर दिया है, चाहे वो संविदा का हो चाहे परमानेंट हो, अगर वो समान काम कर रहा है तो उसको समान वेतन देने का अधिकार है और समान भत्ते देने का अधिकार। प्रथम बात यह है हमारी, जब मानक के अकॉर्डिंग पद खाली पड़े हुए हैं तो उन पद पर आउटसोर्सिंग से भर्ती ना करके हमें शासन द्वारा भर्ती किया जाए।
झांसी से Ravi parihar की रिपोर्ट।